Hello everyone, welcome to arts study made easy. Arts study made easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started history series of class six, this is the third lecture of chapter fifth, that is what books and burials tell. इससे पहले हम लोगों ने दो लेक्चर करा है, अगर आपने दोनों लेक्चर को नहीं देखा है तो पहले दोनों लेक्चर को देख ले, और डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है what can we find about the social differences, ठीक है, यानी कि finding out about social differences. तो अभी क्या है, अभी का जो सोसाइटी है इसमें काफ़ी सोशल डिफरेंस है, ठीक है। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई गोरा है, कोई काला है, कोई इंडियन है, कोई बिहारी है, कोई अफ्रीकी है, मतलब हर एक तरह से सोशल डिफरेंसेस है, ठीक है। समाज, समाज का कोई स्तर नहीं होता, ठीक है। आप सोसाइटी किसको बोलते हो, जो जहाँ आप रहते हो वो सोसाइटी हुआ। एक तरह से आप कभी देखो जब मैच होता है तो क्या आप इंडिया की तरफ से क्या करते हो, मतलब खुद को इंडिया का प्रतिनिधित्व करते हुए मतलब समझते हो, ठीक है। तो क्या होता है उस टाइम आपका सोसाइटी बड़ा हो जाता है। अगर इंटर स्टेट होता है, मानो बिहार झारखंड में कोई बात हो रहा है, ठीक है, तो आप बिहारी बन जाते हो। तो क्या होता है कि आप का सोसाइटी बड़ा छोटा होते रहता है, ठीक है, उस हिसाब से तो उसमें डिफरेंसेस भी क्रिएट होता है, ठीक। तो उस टाइम भी सोशल डिफरेंसेस होता होगा, कोई रिच होता होगा, कोई पुअर होता होगा, तो ये सब आखिर होता भी था कि नहीं, ठीक है। तो ये सब हम लोग थोड़ा जानने का कोशिश करते हैं। तो archaeologist think that objects found with a skeleton probably belong to the dead person. तो आर्कियोलॉजिस्ट ये सोचते हैं, ठीक है, कि जो स्केलेटन मिला था, ठीक है, या जो स्केलेटन मिलता है तो उसके साथ जो भी ऑब्जेक्ट मिलता है तो वो उसी डेड पर्सन का होता है, ठीक है। ऐसा आर्कियोलॉजिस्ट का सोचना है। अब रियलिटी नहीं पता है, ठीक है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही होता होगा कि जो अभी भी क्या होता है कि किसी का मृत्यु हो जाता है तो उसके साथ एक दो सामान सौ के साथ छोड़ दिया जाता है, तो उस टाइम भी होता होगा, ठीक है। तो sometime more objects are found in one grave than in another. तो कभी-कभी क्या होता था कि किसी किसी के कब्र में ज़्यादा ऑब्जेक्ट मिलता है, ठीक है, किसी के कब्र में कम ऑब्जेक्ट मिलता है। तो अभी हम लोग देखते हैं पहले ब्रह्मगिरी को मैप में, फाइंड ब्रह्मगिरी ऑन मैप। तो ब्रह्मगिरी कहाँ है, देखो यहाँ पे आपको कुरनूल केव्स है, उसके नीचे पय्यमपल्ली और कुरनूल केव्स के बीच में आपको कौन सा जगह मिलेगा, ब्रह्मगिरी, ठीक है। तो यहाँ के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो here one skeleton was buried with thirty three, sorry thirty three gold beads, two stone beads, four copper bangles and one conch shell. तो यहाँ पे ब्रह्मगिरी में एक स्केलेटन मिला, ठीक है। तो उस स्केलेटन मतलब उस स्केलेटन के साथ, यानी कि जहाँ पे वो स्केलेट स्केलेटन ब्यूरिड था, ठीक है, दफनाया गया था, तो वहाँ पे उस स्केलेटन के साथ क्या-क्या मिला, तो थर्टी थ्री गोल्ड बीट्स यानी कि तैंतीस जो है सोने का माला मिला, ठीक है। टू स्टोन बीट्स, दो पत्थरों के माला, मतलब कीमती पत्थर का ही होगा, जिसके पास तैंतीस सोने का है तो वो कीमती पत्थर का ही होगा, ठीक है, मामूली पत्थर नहीं होगा वो। फोर कॉपर बैंगल्स, चार जो है कॉपर का चूड़ियाँ मिला, ठीक है। And one conch shell, conch shell बोलते हैं वो जो शंख होता है ना, एग्जैक्टली शंख को ही कॉन्च सेल बोलते हैं। तो एक कॉन्च सेल मिला है एक स्केलेटन के साथ। ये सब कहाँ पे मिला है? तो ब्रह्मगिरी में, ठीक है। Other skeletons have only a few pots. अच्छा, इस स्केलेटन के साथ इतना चीज़ मिला है, ठीक है, और जो दूसरा स्केलेटन वहीं पे ब्रह्मगिरी में ही मिला है तो उसके साथ सिर्फ कुछ पॉट्स हैं। पॉट्स मतलब वो जो मिट्टी का घड़ा होता है, ठीक है, तो एक दो पॉट्स होंगे, ठीक है। तो these find suggest that there was some difference in status amongst the people who were buried. तो इससे क्या पता चलता है? इससे यही पता चलता है कि जो ब्रह्मगिरी में जो लोग दफनाए जाते थे तो उनके बीच में कोई सोशल डिफरेंस था, ठीक है, कुछ ना कुछ अंतर था, तभी तो एक के साथ इतना ज़्यादा सामान और दूसरे के साथ बस मिट्टी का घड़ा, ठीक है। तो इससे क्या कंक्लूजन निकलता है? हो सकता है सम वेयर रिच, कुछ काफ़ी अमीर हो या अमीर हो, अदर्स पुअर, कुछ क्या हो गरीब हो, सम चीफ्स यानी कि कुछ जो होते हैं चीफ होते हैं, ठीक है, लीडर टाइप के, अदर फॉलोअर्स, दूसरा जो उनके बात मानते हैं वो होते हैं, एक प्रशासक हो गए जैसे, ठीक है, रूलर टाइप के, मर्चेंट्स हो गए जो अमीर, जो कि शहर का एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं उस टाइप के, और दूसरा क्या होते हैं, आ, नगर के लोग जो कि सिंपल होते हैं, गरीब होते हैं, उनको फॉलो करते हैं, जो वो बोल दिए वही सही है, उस टाइप के लोग, ठीक है। तो डिफरेंसेस तो होता था, किससे पता चलता है? ये जो ब्यूरियल है उसके एविडेंस जो मिला है उससे पता चलता है। और ये कहाँ का स्पेशल है? तो ब्रह्मगिरी का, ठीक है। Were some burial spots meant for certain families. अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि कुछ जो ब्यूरियल स्पॉट है, यानी कि कोई कोई लोकेशन है जो ब्यूरियल का, वहाँ पे क्या वो जो लोकेशन है वो किसी खास फैमिली का है, ठीक है, यानी कि उस टाइम फैमिली की तरह लोग रहते थे क्या, तो उसको हम लोग देखते हैं कि some megaliths contain more than one skeleton. तो कुछ कुछ मेगालिथ, मेगालिथ क्या होता है, तो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था, ठीक है, कि मेगालिथ एक बड़ा सा स्टोन होता है, ठीक है, जो कि जो ब्यूरियल साइट होता है उसके ऊपर रख दिया जाता है, जिससे कि क्या पता चलता है कि हाँ यहाँ पे किसी का कब्र है। तो कोई कोई जो मेगालिथ है, यानी कि जहाँ पे वो पत्थर लगा हुआ है, तो वहाँ पे एक से ज़्यादा स्केलेटन मिला है। अब इसका क्या मतलब है, तो हम लोग आगे देखते हैं इसका क्या मतलब है, क्यों एक से ज़्यादा स्केलेटन हो सकता है। तो these indicate that people perhaps belonging to the same family were buried in the same place though not at the same time. तो इससे ये पता चलता है कि जो ब्यूरियल था, ठीक है, तो उसमें कोई एक आदमी दफन हो गया, ठीक है, बाद में उसी के फैमिली का कोई दूसरे आदमी का मृत्यु हुआ, ठीक है, कोई दूसरा आदमी मरा तो उसको भी उसी में ले जा कर के दफन कर देते थे। तो एक ही जो ब्यूरियल साइट है, इसीलिए एक ही ब्यूरियल साइट से दो या उससे अधिक स्केलेटन्स भी मिले हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि वो लोग एक ही फैमिली के रहे होंगे।
The bodies of those who died later were brought into the grave through the port holes. अब ये पोर्ट होल्स क्या होता है कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखे थे, ठीक है, कि एक जो है ब्यूरियल साइट ऐसा था जिसके चारों तरफ से क्या था, स्टोन लगाया हुआ था, मतलब मेगालिथ जो है उसमें ज़्यादा नंबर में एक ही पत्थर नहीं था, बड़े-बड़े पत्थर से, और उसमें क्या था, एक पोर्ट होल बनाया हुआ था, ठीक है, छेद बनाया हुआ था उसमें। तो ये जो बाद में जो मरा आदमी, ठीक है, तो उसके स्केलेटन को उसमें अब फिर से दोबारा से खोद करके या सारे पत्थर को हटा करके नहीं किया जाता था, वो जो पोर्ट होल होता था ना उसी से डाला जाता था। दूसरे जो मतलब शव होता था या दूसरा जो डेड बॉडी होता था उसको उस पोर्ट होल से डालते थे। तो अब पता चल गया कि पोर्ट होल्स क्यों बनाया जाता था, ताकि उस ब्यूरियल में और भी लाशेस, ठीक है, लाशों को मतलब ऐड किया जा सके, ठीक, ज़रूरत के हिसाब से। Stone circles or boulders placed on the surface probably served as signposts, uh, to find the burial site so that people could return to same place, uh, whenever they wanted to. तो स्टोन सर्कल या बाउल्डर्स क्यों बनाया जाता था वहाँ पे, ताकि वो लोग को मतलब, uh, अगर कि कभी आना हो वहाँ पे, ठीक है, उस लोकेशन पे, तो वो लोग दोबारा से वहाँ पे आ सके, ठीक है। अब हम लोग a special burial at Inam Gaon, तो इनाम गांव का हम लोग एक, अ, स्पेशल ब्यूरियल के बारे में देखते हैं, ठीक है। पहले इनाम गांव कहाँ है, तो ये मैप, मैप आपके दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है। मैप में कौन सा लोकेशन का, तो ये देखो गोदावरी रिवर है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे आपको इनाम, अ, इनाम गांव, ठीक है, मुंबई से नज़दीक में ही है, ठीक है। तो इनाम गांव जो है ये कहाँ पे है, तो ये घोड़, घोड़ नाम का एक रिवर है, ठीक है। तो घोड़ रिवर के किनारे ये एक साइट है, और ये किस नदी का ट्रिब्यूटरी है, तो भीमा नदी का ट्रिब्यूटरी है। कौन सा नदी, तो घोड़, और घोड़ नदी के किनारे कौन सा साइट है, तो इनाम गांव। It was occupied between 3600 and 2700 years ago. तो ये जो इनाम गांव है, ठीक है, तो ये अभी से 2700 से लेकर के 3600 ईयर्स एगो जो है ऑक्यूपाई किया गया था, मतलब यहाँ पे सेटलमेंट हुआ था लोगों का, ठीक। Here adults were generally buried in the ground laid out straight with the head towards the north. तो यहाँ पे जो इनाम गांव में जो ब्यूरियल साइट्स मिले तो वहाँ पे क्या था कि एडल्ट्स जो थे उनको कैसे दफनाया जाता था, तो सबसे पहले तो उनको पूरा स्ट्रेट रखा जाता था, ठीक है, पूरा स्ट्रेट रख करके, और उनका जो हेड है उसको किस तरफ पॉइंट किया जाता था, नॉर्थ की डायरेक्शन में, ठीक है। तो यानी कि जो एडल्ट्स होते थे उनको स्ट्रेट, अ, लेटा करके और उनके हेड को नॉर्थ, और जो लेग्स होते थे उसको साउथ डायरेक्शन में रख करके तब उनको ब्यूरी किया जाता था, यानी कि दफनाया जाता था।
Sometimes burials were within the houses, कभी-कभी या किसी-किसी केसेस में जो ब्यूरियल्स जो हैं वो घर के अंदर भी मिले हैं। पता नहीं कैसे वे लोग करते थे, लेकिन घर के अंदर ही लोगों को क्या करते थे, दफन कर देते थे। किसी किसी केस में ऐसा मिला है, ठीक है। Vessels that probably contain food and water were placed with the dead. तो जो मृत्यु मतलब जिसका होता था, जो कि जो मृतक था उसके साथ उसके कब्र में क्या-क्या, अ, डाला जाता था, तो जो वेसल्स डाले जाते थे, तो बर्तन वगैरह जो डाले जाते थे, पॉट्स वगैरह, तो उसमें क्या होता था, फूड होता था और वाटर होता था, ठीक। One man was found buried in a large four legged clay jar in the courtyard of a five roomed house, one of the largest houses at the site and in centre of the settlement. तो अभी एक स्पेशल ये टॉपिक ही था हमारा, ए स्पेशल ब्यूरियल एट इनाम गांव, ठीक है। तो इनाम गांव के बीचों बीच, ठीक है, एक ऐसा कब्र मिला है, अ, जहाँ पे एक व्यक्ति जो है उसको किस चीज़ पे दफनाया गया, तो पहले उसको एक मिट्टी का जार टाइप का बनाया गया, ठीक है। उसके चार पाँव थे, मतलब एक तरह से जो खाट होता है ना, खटिया जिसको बोलते हैं, तो वो ऐसा खाट टाइप का बना करके उस पर उसको लेटा करके तब उसको ब्यूरी किया गया। और जो ब्यूरी किया गया उसको, ठीक है, कहाँ पे, तो कोर्टयार्ड में किया गया, ठीक। कोर्टयार्ड में एक पांच रूम, यानी कि उस टाइम के हिसाब से काफ़ी बड़े से विशाल से घर हो गया, ठीक है। उस अभी के कंपैरिजन में नहीं, उस टाइम के कंपैरिजन में काफ़ी बड़े घर के, आ, कोर्टयार्ड में उसको दफन किया गया। और ये जो, अ, सेटलमेंट के बीचों बीच था ऐसा, तो ये काफ़ी स्पेशल ब्यूरियल है, ठीक है। तो इससे काफ़ी कुछ पता चलता है कि हो सकता है वो आदमी क्या हो, वहाँ का स्पेशल रहा हो, रूलर टाइप का रहा हो, तो सोशल डिफरेंसेस वहाँ भी रहा होगा, तभी तो कोई, अ, एडल्ट का सिंपल सा ऐसा कब्र मिला है और ये एक स्पेशल कब्र है, ठीक है। ये जो कब्र है इनाम गांव का, ये सबसे डिफरेंट कब्र मिला है, ठीक है। This house also had a granary. तो ये जिस घर में ये कब्र मिला है सेटलमेंट के बीचों बीच, ये पांच रूम वाले घर में, इसमें एक ग्रेनरी भी है। ये बहुत बड़ा बात होता था, ठीक है। उस टाइम ज़्यादा ग्रेनरी नहीं, वे लोग क्या करते थे, छोटे छोटे पॉट्स में ये स्टोर करते थे। तो ग्रेनरी उसी के पास होगा जो कि काफ़ी रिच रहा होगा उस टाइम, ठीक, जिसके पास काफ़ी सारे मतलब, अ, खेत होंगे। तो उस टाइम क्या होता था, लोग प्रोडक्शन करते थे तो बचाते नहीं थे। क्या होता था, जो भी वो लोग प्रोड्यूस करते थे फार्मर्स, तो वो कंज्यूम करते थे, लेकिन उ-, उसी के पास बचेगा ना जिसके पास काफ़ी ज़्यादा खेत होगा, प्रोडक्शन थोड़ा ज़्यादा होगा, तो उसको हम लोग अधिशेष बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। अधिशेष यानी कि जो बचा हुआ पोर्शन, तो बचेगा किसके पास, तो जो जिस जो ज़मींदार टाइप का होगा उसी के पास बचेगा। अभी भी क्या है, गांव में लोगों के पास बचता नहीं है, वे लोग उगाते हैं जो छोटे फार्मर होते हैं और वो लोग कंज्यूम कर लेते हैं। अभी तो खैर एच आई वी सीड्स आ गया है, ठीक है, हाइब्रिड सीड्स वगैरह, तो क्या होता है उससे प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो थोड़ा बहुत बच जाता है छोटे फार्मर्स को भी, वे लोग भी उसको सेल कर लेते हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था, प्रोडक्शन काफ़ी कम लिमिटेड अमाउंट में होता था, बस वे लोग जितना कंज्यूम कर सके। तो वो बचा था, तो ग्रेनरी था उसके पास, तो इसे क्या पता चलता है वो काफ़ी स्पेशल घर था, ठीक है, वो ब्यूरियल काफ़ी स्पेशल था, ग्रेनरी स्पेशल था। And the body was placed in a cross legged position, ठीक है, तो वो जो बॉडी था ना वो क्रॉस लेग्ड पोजीशन में था, एक लेग के ऊपर एक लेग। अब पता नहीं क्यों था, क्या रीज़न था इसका, लेकिन एक लेग के ऊपर दूसरा लेग था उस बॉडी का, जो स्पेशल ब्यूरियल मिला है। अब हम लोग देखते हैं ऑक्यूपेशंस एट इनाम गांव। तो ये जो इनाम गांव है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या-क्या लोग का ऑक्यूपेशन था, मतलब वहाँ के लोगों का पेशा क्या था, ठीक है, तो कोई देखने गया नहीं है, बस जो एविडेंस मिलता है उसी के बेसिस पे कोई भी स्टडी किया जाता है, ठीक है, कोई भी रिकॉर्ड बनाया जाता है उसी के बेसिस पे। तो हम लोग देखते हैं कि या अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या ऑक्यूपेशन रहा होगा। तो archaeologist have found seeds of wheat, barley, rice, pulses, millets, peas and sesame. तो आर्कियोलॉजिस्ट लॉजिस्ट को क्या है, इन सब चीज़ों का वहाँ पे सीड्स मिला है। किसका, तो वीट, बार्ले, राइस, पल्स, दाल वगैरह का क्या हुआ है, सीड्स मिला है। अब सीड्स मिला है तो इसका क्या मतलब है कि वहाँ फार्मर तो पक्का रहे होंगे, ठीक, बिना फार्मर का सीड्स कहाँ से आएगा। उसके बाद देखते हैं bones of a number of animals many bearing cut marks that show they may have been used as food have also been found. तो वहाँ पे जो है इनाम गांव में काफ़ी सारे जानवरों का हड्डी मिला है, ठीक है, और उस हड्डी पे क्या है, कट मार्क्स है। तो कट मार्क्स है, इसका क्या मतलब है कि वहाँ जो लोग रहते थे इनाम गांव के लोग, तो वे लोग उसको कट करे होंगे, जो जानवर का, जिस जानवर का हड्डी है उसको काटे होंगे, तभी तो उसके बोन पे कट मार्क्स है। तो इसका मतलब क्या है, वे लोग, आ, ये जो सीड्स मिला है तो वे लोग तो फार्मर्स थे ही, साथ में हंटर्स भी थे, यानी कि शिकारी भी रहे होंगे, तभी तो शिकार करके वो लोग खाते होंगे, या हर्डर्स रहे होंगे, यानी कि जानवरों को पालते होंगे और जब ज़रूरत पड़ता होगा उसको कंज्यूम करते होंगे। अब जिन जानवरों का हड्डी मिला है, ठीक है, तो उसमें क्या क्या है, तो this include cattle, buffalo, goat, sheep, dog, horses, ass, ठीक है, उसके बाद pig, sambar, spotted deer, black buck, antelope, hare and mongoose, besides birds, crocodile, turtle, crab and fish. काफ़ी जानवर मिले हैं, ठीक है, इतनों का नाम लेना कोई, आ, आप तो अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कौन सा कौन सा जानवर है, ठीक है। बर्ड्स के अलावा जो है क्रोकोडाइल, टर्टल, क्रैब, ठीक है, फिशेस, इन सब का भी हड्डी मिला है वहाँ पे। तो इसका क्या मतलब है कि वे लोग इन सबको कंज्यूम करते होंगे, खाते होंगे।
There is evidence that fruits such as ber, amla, jamun, dates and a variety of berries were collected. तो वहाँ पे बेर, ठीक है, आंवला, जामुन, डेट मतलब खजूर, ठीक है, और काफ़ी टाइप का बेरीज भी मतलब वो ये लोग कलेक्ट करते हैं। तो इन तीनों पॉइंट से क्या पता चलता है, तीनों पॉइंट से पहले से कि वे लोग तो फार्मर रहे होंगे, दूसरा वे लोग हंटर्स रहे होंगे, और तीसरा क्या रहे होंगे, वे हंटर्स और हर्डर्स भी रहे होंगे, ठीक है, और चौथा क्या, वे लोग गैदरर्स रहे होंगे। तो हंटर्स, गैदरर्स और फार्मर्स, ठीक है, सब रहे होंगे वे लोग। अब देखते हैं हम लोग कि what skeletal studies tells us. अब जो स्केलेटन मिलता है, ठीक है, तो किसी ब्यूरियल साइट का जब एक्सकेवेशन होता है तो वहाँ पे जो स्केलेटन मिलता है तो उसको स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट। तो आर्कियोलॉजिस्ट जब उसको स्टडी करते हैं तो आखिर पता क्या चलता है, तो स्केलेटल स्टडी से क्या हम लोगों को स्केलेटल स्टडी बताता है, तो देखते हैं। तो सबसे पहला point, it is easy to make out the skeleton of a child from its small size. तो सबसे पहले जो स्केलेटन छोटे साइज का है तो उसको तो देख के ही पता चल जाता है कि ये किसी बच्चे का क्या है, आ, हड्डी है, स्केलेटन है, ठीक। तो बच्चों को तो पहचानने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होता। However there are no major differences in the bones of a girl and a boy. लेकिन हाँ, ये जो है ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है क्योंकि जो बोन होता है गर्ल का और बॉय का, यानी कि किड का बात होता है, छोटे बच्चों का, तो उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, इसलिए ये पहचानना मुश्किल होता है कि ये जो, उम, स्केलेटन है वो लड़का का है या लड़की का है, ठीक। Can we make out whether a skeleton was that of a man और अ वीमेन। तो अब चलो बच्चा में तो डाउट है, लेकिन अभी हम लोग क्या स्केलेटन को देख के ये बता सकते हैं कि ये मर्द का है कि या, या औरत का, मतलब ये एडल्ट का बात हो रहा है, ठीक है। जो बड़े लोग हैं तो उनके हड्डियों को देख करके क्या पता लग सकता है कि हाँ ये मर्द का है या औरत का है, पुरुष का है या स्त्री का है, ठीक है। तो sometimes people decide on the basis of what is found with the skeleton. तो सबसे पहले तो जो मतलब आर्कियोलॉजिस्ट का सबसे पहला क्या है बेसिस कि वे लोग जो स्केलेटन के साथ जो चीज़ मिलते हैं, ठीक है, तो उसके बेसिस पे क्या करते हैं, आ, मतलब इस कंक्लूजन निकालते हैं कि हाँ ये किसका स्केलेटन है, ठीक। तो जैसे मानो आ, कोई स्केलेटन है तो उसके साथ हथियार मिला है, ठीक है, हथियार, हथियार वगैरह मिला है, तो इससे मतलब जनरली एज्यूम करते हैं पहले ही वे लोग कि ये किसी मेन का स्केलेटन है। अगर कोई स्केलेटन है उसके साथ ज़्यादा ज्वेलरी मिला है तो इससे क्या पता चलता है कि वो किसी वीमेन का स्केलेटन है। अभी हम लोग आगे देखते हैं। However there are problems with this, sorry इसके ऊपर वाला पॉइंट देखते हैं पहले। For instance if a skeleton is found with jewellery it is sometimes thought to be that of a women. तो क्या होता है कि अगर ज्वेलरी है तो वीमेन का होगा। तो however there are problems with, लेकिन अब इसके साथ भी एक प्रॉब्लम है। अब वो प्रॉब्लम क्या है ये देखते हैं। Often men also wore ornaments. तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम लोग तो अभी क्या पढ़े कि ऑर्नामेंट्स देख के ये पता कर सकते हैं, ये जज कर सकते हैं, ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये क्या है, एक वीमेन का स्केलेटन है। लेकिन अभी क्या एक और प्रॉब्लम आ जाता है कि उस टाइम मेन भी ऑर्नामेंट्स पहनते थे, यानी कि जो ज्वेलरी वगैरह होता था उसको मेन भी पहनते थे काफ़ी टाइम। अभी भी कुछ लोग है कान वगैरह में पहन लेते हैं, थोड़ा फैशन चला हुआ है, तो उस टाइम भी पहनते थे, ठीक है, लेकिन वो उस टाइम काफ़ी ज़्यादा पहनते थे। तो अब तो कंक्लूड करना आर्कियोलॉजिस्ट के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा कि ये जो ज्वेलरी वाला स्केलेटन है ये मेन का है कि वीमेन का है। तो अब कोई और फैक्टर ढूंढना पड़ेगा कि अब किस बेसिस पे भाई पता करे कि ये मेन का है या वीमेन का है। तो a better way of figuring out the sex of a skeleton is to look at the bone structure. तो अब जो इसके अलावा जो सबसे बेटर तरीका है उसको, उसके सेक्स को पता करने के लिए कि वो मेल है या फीमेल है, तो उसके जो है बोन के स्ट्रक्चर को देख लेते हैं, ठीक है, उससे पता चल जाता है आर्कियोलॉजिस्ट को कि ये मेल का है या फीमेल का है। तो जो हिप होता है, द हिप और pelvic area of women is generally larger to enable child bearing. तो एक बच्चे को जन्म से जन्म देने के लिए जो भी मतलब जन्म मतलब एक बच्चे को जन्म देने के लिए क्या होता है, वीमेन का जो पेल्विक एरिया होता है ना बच्चा का सारा प्रोसेस के लिए, तो वीमेन का पेल्विक एरिया जो होता है थोड़ा वाइडर होता है, यानी कि जो कमर के पास का जो रीजन होता है वीमेन का वो थोड़ा चौड़ा होता है, ठीक है, मेन के कंपैरिजन में। तो इस बेसिस पे जो है आर्कियोलॉजिस्ट ये पता लगा लेते हैं जो पेल्विक एरिया है, जो हिप है, उसको देख करके कि ये जो है ये वीमेन का स्केलेटन है या मे, मेन का, ठीक है। तो this distinctions are based on modern skeletal study. तो ये जो डिस्टिंक्शन है ये मॉडर्न स्केलेटल स्टडी जो अभी जो स्केलेटल स्टडीज होता है उसके बेसिस पे किया गया है, ठीक है। अबाउट 2000 ईयर्स एगो, यानी कि अभी से 2000 साल पहले, there was a famous physician name Charaka who wrote a book on medicine known as Charak Samhita, ठीक है। तो अभी से 2000 साल पहले एक चरक नाम के काफ़ी प्रसिद्ध फेमस जो है फिजिशियन थे, ठीक है, जो कि अपना मेडिसिन पे एक बुक ही लिखे थे, ठीक है, चरक संहिता। और एक देखो, एक ये चरक संहिता, ये चरक महर्षि चरक इनको बोला जाता है, तो ये फिजिशियन थे। और एक और हैं, ठीक है, सुश्रुत नाम के, ठीक, सुश्रुत नाम के महर्षि सुश्रुत ऋषि टाइप के थे। तो वो जो है वो एक तरह से एक फिजिशियन होते हैं और एक जो होते हैं वो ऑपरेशन वगैरह करते हैं। फिजिशियन का काम होता है जो दवा वगैरह दे के बीमारी को ठीक करना, और दूसरा जो होता है वो ऑपरेशन वगैरह करता है, ठीक है। तो सुश्रुत जो थे, ठीक है, सुश्रुत क्या थे, वो ऑपरेशन वगैरह करते थे, और चरक क्या थे, ये फिजिशियन थे, दवा वगैरह से ठीक करते। तो इनका जो है एक बुक पे, एक जो बुक लिखे हैं वो चरक संहिता, वो किसका बुक है, तो मेडिसिन का बुक है। वो कब लिखे थे, अभी से 2000 साल पहले। तो there he states that the human body has 360 bone. तो ये जो अपना बुक लिखे हैं चरक संहिता, तो उसमें क्या बताए हैं चरक संहिता में कि जो एक ह्यूमन बॉडी होता है उसमें कितने बोन्स होते हैं, 360 बोन्स होते हैं। लेकिन this is a much larger number than the 200 bones that are recognised in modern anatomy, ठीक है। तो अभी का जो एनाटॉमी है, मतलब हड्डियों का जो स्टडी होता है, ठीक है, स्टडी ऑफ बोन्स, तो उसमें क्या है, अभी बताया गया है कि एक ह्यूमन बॉडी में कितना एवरेज, एवरेज क्या उतना ही लगभग 206 होता है, ठीक है। यहाँ पे 200 दिया है तो 200 बोन्स। तो ये जो चरक का है, ठीक है, चरक जो अपने चरक संहिता में लिखे हैं महर्षि चरक, तो वो 360 हड्डी लिखे हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा, लगभग 160 हड्डी का अंतर हो जा रहा है। तो भाई ये 160 हड्डी ये ज़्यादा कहाँ से गिन लिए, ठीक है। तो उस टाइम तो एक्सरे मशीन था नहीं कि वो एक्सरे कर लेते, लेकिन फिर भी अगर वो स्टडी करके ही लिखे होंगे तो इतना हड्डी कहाँ से लिख दिए 360 बोन्स। तो Charak arrived at this figure by counting the teeth, joints and cartilage. तो बॉडी में जितना भी टीथ है, ठीक है, जितने भी जॉइंट्स है और जितने भी कार्टिलेज हैं, उसको भी चरक क्या कर लिए, ऐड कर लिए थे, ठीक है। इस कारण जो है उनके बोन्स का नंबर, ठीक है, उन उस टाइम उतना तो डेवलप नहीं थे कि वो डिस्टिंग्विश कर सके कि हाँ कौन सा पोर्शन जो है बॉडी का बोन नहीं है, कौन सा बोन है, ठीक है। तो उनको लगा कि टीथ जो है, जॉइंट्स वगैरह जो भी हैं, जो भी बॉडी में कार्टिलेजेस हैं, ठीक है, तो उन सबको भी वो कि-, किस में काउंट कर लिए, बोन्स में, इसलिए उनका जो नंबर है वो 360 चला गया। बेवकूफ़ नहीं थे वो, ठीक है, समझदार ही थे, लेकिन उतना उस टाइम डेवलप्ड नहीं था, फिर भी वो उतना किए अभी से 2000 साल पहले काफ़ी था, ठीक है। तो यहाँ हम लोगों का चैप्टर फिफ्थ समाप्त होता है। अब, अ, नेक्स्ट डे से हम लोग चैप्टर 6 कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। Thank you for watching, stay tuned with us.